Delhi B J P को नया दफ्तर मिल जाएगा। थोड़ी ही देर में भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा इसकी आधारशिला रखेंगे। जे पी नड्डा बीजेपी दिल्ली के इस नए दफ्तर की आधारशिला रखेंगे और ये जो नया दफ्तर है बीजेपी दिल्ली इकाई का, ये डी डी यू मार्ग पर बन रहा है। दिसंबर दो हज़ार चौबीस तक इस बिल्डिंग को बनाने का लक्ष्य रखा गया है। तो दिल्ली बीजेपी का नया दफ्तर दीनदयाल उपाध्याय मार्ग में बनेगा। दिसंबर दो हज़ार चौबीस तक इस नई बिल्डिंग को बना लिया जाएगा। वर्तमान में जो दिल्ली बीजेपी का दफ्तर है वो पंथ मार्ग में है और डी डी यू मार्ग पर ही भारतीय जनता पार्टी का नया दफ्तर बना हुआ है। पहले भारतीय जनता पार्टी का जो राष्ट्रीय मुख्यालय था वो ग्यारह अशोक रोड था, लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी का जो राष्ट्रीय मुख्यालय है वो दीनदयाल उपाध्याय मार्ग पर है। और अब बीजेपी दिल्ली इकाई का जो प्रदेश कार्यालय है वो भी अब दीनदयाल उपाध्याय मार्ग पर ही बनने जा रहा है और अब से थोड़ी देर के बाद इसकी आधारशिला रखेंगे भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष। तो अब से थोड़ी देर के बाद भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा दिल्ली बीजेपी के नए कार्यालय की आधारशिला रखेंगे। दीनदयाल उपाध्याय मार्ग पर बीजेपी का यह नया कार्यालय बनेगा। दिसंबर दो हज़ार चौबीस तक ये नई बिल्डिंग बन जाएगी। वर्तमान में दिल्ली बीजेपी का जो दफ्तर है वो पंत मार्ग पर है। तरुण इस वक्त मेरे साथ जुड़ रहे हैं। तरुण, भारतीय जनता पार्टी अपने लगातार नए कार्यालय बना रही है और कहा यह जाता है कि अच्छे वक्त में बुरे वक्त की तैयारी कर लेनी चाहिए। पता नहीं आज से पचास साल के बाद भारतीय जनता पार्टी की क्या स्थिति होगी, लेकिन ये बिल्डिंग बन जाएगा। जो भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता कहते हैं कि ये कार्यालय है और कार्यालय ऐसी जगह है जहां पर आप, अगर आपका अपना कार्यालय है तो आप बेफिक्र होकर उसमें काम कर सकते हैं और उसको घर से ऊंचा आप अपना ओहदा रख दीजिए।
धर्म, आपने बिल्कुल सही जिक्र किया है। भविष्य निर्माण की ओर संगठन बीजेपी का बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। मेरे सीधे हाथ के ऊपर वो शिलान्यास के पत्थर हैं जो नींव हैं, आधारशिला हैं बीजेपी के इस दिल्ली बीजेपी के इकाई के इस दफ्तर की। इसका एड्रेस है पॉकेट फाइव दीनदयाल उपाध्याय मार्ग। लगभग जो सभी पॉलिटिकल पार्टियां हैं, खासतौर पर नेशनल रजिस्टर जो पार्टियां हैं, उनके दफ्तर इसी मार्ग के ऊपर धीरे धीरे आने शुरू हो जाएंगे।
हम्म
जो चौबीस अकबर रोड से ए आई सी सी का मुख्यालय ऑपरेशनल है, वो भी कुछ ही महीनों के बाद डी डी यू मार्ग पर ही आ जाएगा। आम आदमी पार्टी का दफ्तर पहले से ही डी डी यू मार्ग पर स्थित है और दिल्ली बीजेपी का जो नेशनल दफ्तर है वो भी डी डी यू मार्ग पर है और चंद कदमों की दूरी पर है ये दिल्ली इकाई का दफ्तर।
हम्म
जिस तरह से आपने जिक्र किया कि नाइनटीन एटी नाइन से दिल्ली बीजेपी का जो दफ्तर है वो चौदह पंत मार्ग से चल रहा था और जो चौदह पंत मार्ग है वो तब के सांसद जो थे मदन लाल खुराना, उनका सरकारी आवास था।
हम्म हम्म
और अगर पीछे और इतिहास में जाएं तो अजमेरी गेट से नई दिल्ली रेलवे स्टेशन के पास से दिल्ली बीजेपी का दफ्तर चला करता था, लेकिन वहां पर चूंकि यात्रियों की आवाजाही, ट्रैफिक की समस्या और लोगों की पॉपुलेशन वहां पर बढ़ती गई, लिहाजा कुछ ही दिनों के बाद वो दफ्तर जी आर जी मार्ग गुरुद्वारा रकाबगंज के पास एक सरकारी घर के अंदर शिफ्ट कर दिया गया। छह महीनों तक वहां पर दफ्तर चला था और फिर आखिरकार सांसद, तत्कालीन सांसद मदन लाल खुराना ने अपना घर चौदह पंत मार्ग बीजेपी की दिल्ली इकाई को सुपुर्द कर दिया और उसके बाद से चौदह पंत मार्ग नाइनटीन एटी नाइन से करीबन चौंतीस साल से दिल्ली बीजेपी का दफ्तर वहीं से ऑपरेशनल है।
हम्म
दो हज़ार बारह तेरह से ही डी डी ए ने इस जगह की जमीन अलॉट कर दी थी कि यानी कि यहां पर प्रस्तावित था दिल्ली बीजेपी का दफ्तर बनना, लेकिन अब देर आए दुरुस्त आए। अहम बात यह है कि जो शिलान्यास की तैयारियां चल रही हैं उसमें प्रदेश अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा अपनी धर्मपत्नी प्रियंका सचदेवा के साथ पूजा अर्चना के अंदर बैठ चुके हैं और कुछ ही देर के अंदर बीजेपी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं जे पी नड्डा, वो इसका शिलान्यास यानी कि पहला पत्थर रखने के लिए पहुंचेंगे। पूजा अर्चना के काम चल रहे हैं। राष्ट्रीय अध्यक्ष संगठन निर्माण की सबसे बड़ी जिम्मेदारी जिस बड़े नेता के पास है, बी एल संतोष एक बड़ा नाम है, वो इस पूजा अर्चना के अंदर समर्थकों का, कार्यकर्ताओं का हौसला अफजाई करने के लिए पहुंचे हैं। कैलाश विजयवर्गीय जो बीजेपी के महासचिव हैं वो यहां पर पूजा अर्चना के अंदर दिखाई दे रहे हैं। मनोज तिवारी जो उत्तरी पूर्वी दिल्ली से पार्टी के सांसद हैं वो यहां पर दिखाई दे रहे हैं। रमेश विधुड़ी जो साउथ दिल्ली से बीजेपी के सांसद हैं वो यहां पर पहुंच चुके हैं। वी एच पी के जो नेशनल अध्यक्ष हैं आलोक कुमार जी, वो भी यहाँ पर पहुंच चुके हैं। तो दिल्ली इकाई के बड़े से बड़े नेताओं की यहाँ पर मौजूदगी दर्ज हो रही है। राष्ट्रीय इकाई के भी कई बड़े दिग्गज नेता यहाँ पर पूजा अर्चना के दौरान मौजूद हैं और सबको इंतजार है कि जे पी नड्डा आए और इस दफ्तर के निर्माण की शुरुआत करें। एक महत्वपूर्ण जानकारी और है कि दो हज़ार चौबीस दिसंबर तक, यानी कि डेढ़ सालों के अंदर आठ सौ पचास मीटर की इस जगह के ऊपर पांच मंजिला इमारत बनकर खड़ी हो जाएगी।
हम्म हम्म
और ये दिसंबर दो हज़ार चौबीस इस मायने के अंदर अहम है कि फरवरी या फिर मार्च के अंदर दिल्ली विधानसभा के चुनाव हैं, यानी कि दिल्ली विधानसभा चुनाव का जो बिगुल है वो Delhi B J P pocket five D D U मार्ग स्थित अपने नए दफ्तर से फूंकेगी।
पच्चीस में। हम्म हम्म
करीबन पैंतीस सालों का ये वक्त होगा जब दिल्ली बीजेपी को उसका नया दफ्तर मिल जाएगा। ये सीधी तस्वीरें आप देख रहे हैं वीरेंद्र सचदेवा जो पूजा अर्चना में बैठे हैं अपनी धर्मपत्नी प्रियंका सचदेवा के साथ।
बिल्कुल, और ये तस्वीरें हम जो अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी आ, अगर खुद को मजबूत कर रही है तो हर सिरे से मजबूत कर रही है। इसके तरुण देखिए, जिसका मैंने शुरुआत में जिक्र किया था, लोग अलग अलग तरीके से इसका मायने निकाल रहे हैं और लोग अलग अलग तरीके से इसको क्रिटिसाइज भी कर रहे हैं, लेकिन एक संगठन के तौर पर देखें, एक व्यक्ति के तौर पर देखें तो आशियाना बनाना सबका अपना सपना होता है। और अगर आपका आशियाना बना बन गया, कल को बुरा वक्त भी अगर आपका आता है तो आशियाना तो कम से कम आपके पास रहेगा, वो आपसे कोई छीन नहीं सकता।
देखिए, जिस तरह से मैंने बात अपनी शुरुआत की थी बोलने से कि ये भविष्य निर्माण की नींव रखी जा रही है, जिस तरह से आपने सही जिक्र किया कि सत्ता आती जाती रहती है, लेकिन ये जो इमारत बन जाएगी वो इतिहास में दर्ज हो जाएगी और आने वाली जो बीजेपी के समर्थकों की पीढ़ियां हैं, नेताओं का जो नेतृत्व है वो इसी तरह के संगठन निर्माण से चलेगा।
हम्म हम्म हम्म
और इसके अंदर एक महत्वपूर्ण चीज होती है कि आपका दफ्तर कितना बड़ा है, कितनी बड़ी सोच के साथ इस दफ्तर को बनाया गया है। लिहाजा ये पांच मंजिला इमारत के अंदर अत्याधुनिक तकनीकों का इस्तेमाल किया जाएगा। भगवान राम भी इस आधारशिला के कार्यक्रम के दौरान मुख्य स्थान पर रखे गए हैं। भगवान लक्ष्मण भी हैं, माता सीता भी हैं और यहाँ पर जो धार्मिक कर्मकांड है वो विधि विधान के साथ चल रहे हैं। आ, बिल्कुल आपने आ, सही इस बात को इंगित किया है कि एक तरह से बीजेपी का जो संगठन है वो भविष्य निर्माण की तैयारियों में जुटा हुआ है और किसी भी जगह पर आ, किसी राज्य इकाई का दफ्तर अगर बन रहा है तो उसकी रूपरेखा, उसका आर्किटेक्ट ऐसा भव्य होता है जिससे कि ये सीधा कार्यकर्ताओं के अंदर संदेश जाता है कि संगठन वर्तमान में नहीं जी रहा है बल्कि भविष्य का भी निर्माण कर रहा है।
हम्म
इसी कारण जब ये डेढ़ सालों के अंदर इमारत बनकर तैयार हो जाएगी तब इससे आपको सीधा संदेश मिलेगा कि हाँ, ये है बीजेपी की सोच जो अगले पचास सालों तक अपने संगठन को मजबूती से खड़ा करने के लिए अपनी इमारत को खड़ा कर चुकी है। लिहाजा कार्यकर्ताओं के अंदर भी संदेश जाएगा कि पार्टी जब उनके लिए इतना महत्वपूर्ण कार्यालय कैसा बने, क्या क्या टेक्निक का इस्तेमाल हो, कितनी वो मंजिला इमारत होगी, किस किस मंजिल के ऊपर किन किन पदाधिकारियों के दफ्तर होंगे, ये तय किया जा रहा है और बहुत बड़े स्तर के ऊपर इसकी तैयारी की जा रही है। तो कार्यकर्ताओं में भी एक विश्वास बंधता है, एक भरोसा बंधता है कि जो संगठन के बड़े नेता हैं वो सामान्य कार्यकर्ताओं की भावना को महसूस कर रहे हैं और इसी का मंजर, इसी की तस्वीरें हमें यहाँ पर देखने के लिए मिल रही हैं।
ठीक है तरुण, और ये देखिए तस्वीरें अपने दर्शकों को हम दिखा रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा भी पहुंच चुके हैं, विजयंत पांडा भी नजर आ रहे हैं और पीछे जैसा तरुण ने जिक्र किया, दिल्ली बीजेपी के तकरीबन सभी बड़े नेता पदाधिकारी इस वक्त मौजूद हैं।